हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल perfect pharmacy पे। मैं हूं सुनीता कंवर एंड आज के वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे हमारा जो 5th semester का सब्जेक्ट है pharmaceuticaljurisprudence, इसकी फर्स्ट यूनिट। ठीक है, तो फर्स्ट यूनिट जो है इसका सिर्फ लास्ट टॉपिक हमारे पास बच गया है, वो हम आज के वीडियो के अंदर कंप्लीट कर देंगे। सो manufacture of drugs वाला टॉपिक जो है वो कंप्लीट हम लोग आज के वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। सो फर्स्ट यूनिट जो है वो आज हमारी कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि मैन्युफैक्चर जो है इसका क्या मतलब होता है। तो सबसे पहले जो हमारी वीडियो थी डेफिनेशंस वाली, उसके अंदर हम लोगों ने मैन्युफैक्चर की डेफिनेशन जो है वो पढ़ी थी। सिंपली तो हम लोग को पता है कि manufacture of drugs का मतलब ड्रग्स को बनाना। ठीक है, जैसे हम लोग इंडस्ट्रीज़ के अंदर जैसे ड्रग्स बनती हैं तो ड्रग्स को बनाना जो है वही ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग कहलाता है। बाकी हम लोग इसकी डेफिनेशन भी वापस एक बार देख लेते हैं। तो मैन्युफैक्चर किसी भी ड्रग या कॉस्मेटिक से रिलेटेड क्या होता है, कोई भी ऐसा प्रोसेस या फिर पार्ट ऑफ प्रोसेस जिसकी मदद से ड्रग या कॉस्मेटिक को सेल या डिस्ट्रीब्यूशन के लिए बनाया जाता है। ठीक है, उसके अंदर उसकी मेकिंग करी जाती है, उसके अंदर कोई भी ऑल्ट्रेशन करा जाता है, उसकी ऑर्नामेंटिंग करी जाती है, फिनिशिंग करी जाती है, पैकिंग करी जाती है, लेबलिंग करी जाती है, उसका ब्रेकिंग अप करा जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो मैन्युफैक्चर के अंदर आती है। बट कंपाउंडिंग एंड डिस्पेंसिंग जो है किसी भी ड्रग की वो मैन्युफैक्चर के अंदर नहीं आती है। ठीक है, तो ये हमारे पास सिंपली हो गई मैन्युफैक्चर की डेफिनेशन। तो अब ड्रग्स को बनाने के लिए हमारे पास क्या क्या पॉइंट्स आते हैं वो चीज़ हम यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे। तो पहला जो टॉपिक हमें यहाँ पर अब देखना है वो है prohibition of manufacture and sale of certain drugs. मतलब हमें यहाँ पर ये बताना है कि ऐसे क्लासेस ऑफ ड्रग्स जिसका मैन्युफैक्चर एंड सेल जो है वो अलाउड नहीं है, जो कि प्रोहिबिटेड है, मतलब मना है। ठीक है, तो वो हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो जैसे हम लोगों ने पहले इंपोर्ट वाले टॉपिक के अंदर देखा था कि ऐसे कौन से ड्रग्स या कॉस्मेटिक्स के क्लासेस होती है जिसका इंपोर्ट अलाउड नहीं है, तो वहीं से कुछ पॉइंट्स यहाँ पर आएंगे। तो हमारे पास चाहे मैन्युफैक्चर का टॉपिक आए चाहे इंपोर्ट का है, हम लोग वही पॉइंट्स जो हैं वो लिख सकते हैं। बस हम लोग को ध्यान से पता होना चाहिए कि कौन सा पॉइंट जो है वो किधर आने वाला है। ठीक है, तो मैन्युफैक्चर एंड सेल कुछ ड्रग्स की जो प्रोहिबिटेड है तो वो चीज़ हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहला, कोई भी ड्रग या फिर कॉस्मेटिक जो कि नॉन स्टैंडर्ड क्वालिटी की है, या फिर वो मिसब्रांडेड है, या फिर वो एडल्टरेटेड है, या फिर स्प्यूरियस है, तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है वो अलाउड नहीं होती है। दूसरा, ऐसी कोई भी पेटेंट या फिर प्रोप्राइटरी मेडिसिन जिसके अंदर जो फार्मूला यूज़ करा गया है वो लेबल या कंटेनर के ऊपर लिखा हुआ नहीं है, तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है वो भी अलाउड नहीं है। Then सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, शेड्यूल जे के अंदर कुछ ऐसी बीमारियां मेंशन्ड होती हैं जिसको ठीक करने वाली ड्रग जो है वो आज तक नहीं बनी है। तो ऐसी कोई भी ड्रग जो ये बोल रही है, ये क्लेम कर रही है कि वो उस बीमारी को ठीक कर सकती है जो कि शेड्यूल जे के अंदर मेंशन्ड है, तो उसका मैन्युफैक्चरिंग जो है वो भी अलाउड नहीं है।
Then ऐसी कोई भी कॉस्मेटिक जिसके अंदर कोई ऐसा इंग्रेडिएंट प्रेजेंट है जो कि अनसेफ है या फिर वो हार्मफुल है यूज़ करने के लिए, तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग भी अलाउड नहीं होती। Then last आता है कि ऐसी कोई भी ड्रग या कॉस्मेटिक जिसे इंपोर्ट कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, जो drugs and cosmetics act and rules के प्रोविजंस हैं उसके अगेंस्ट में जा कर के या फिर बिना लाइसेंस के कर रहे हैं, तो उसका जो मैन्युफैक्चरिंग हो गया या फिर उसकी जो सेल हो गई, उसका जो इम्पोर्ट हो गया, वो सारी चीज़ें जो है वो भी मतलब प्रोहिबिटेड होती है, वो भी मना होती है। ठीक है, तो जब हमारे पास में ये वाला टॉपिक पूछा जाएगा कि हम लोगों को बतानी है ऐसी कौन सी क्लासेस ऑफ ड्रग्स है जो कि प्रोहिबिटेड है मैन्युफैक्चर एंड सेल से, ठीक है, तो वो चीज़, ये सारे पॉइंट्स जो है वो हम वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास में टॉपिक आता है conditions for grant of license and conditions of license for manufacture of drugs. तो यहाँ पर सिंपली हम लोगों को ये बताना है कि जैसे किसी भी एक सर्टेन क्लास की ड्रग या फिर किसी भी केस के अंदर हमें मैन्युफैक्चरिंग के लिए लाइसेंस चाहिए, तो उसके लिए क्या क्या कंडीशंस जो हैं वो फॉलो होनी चाहिए, क्या क्या कंडीशंस रिक्वायर्ड होती हैं, लाइसेंस हमें चाहिए होता है मैन्युफैक्चरिंग के लिए, वो सारी चीज़ें जो है वो हम लोग यहाँ पर मेंशन करेंगे। तो जो भी लाइसेंस अथॉरिटी जो होती है, लाइसेंसिंग अथॉरिटी, उसके द्वारा हमें मिलता है। ठीक है, तो जैसे जब वो हमें आज इशू हुआ तो जो 31 दिसंबर होती है नेक्स्ट ईयर की, जैसे 2023 के अंदर इशू हुआ तो 2024 की जो 31 दिसंबर होएगी तब तक जो है वो लाइसेंस वैलिड रहता है। ठीक है, अब हम कुछ जनरल कंडीशंस देख लेते हैं जो कि फुलफिल हमें करनी होती है अगर हमें लाइसेंस चाहिए मैन्युफैक्चरिंग के लिए। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट ये आता है कि एप्लीकेशन हमें डालनी होगी, एप्लीकेशन फॉर्म हमें फिल करना होगा प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म के अंदर एंड विद जो भी उसकी एप्लीकेशन फ़ी है, इंस्पेक्शन फ़ी है उसके साथ में। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट ये आएगा कि एप्लीकेशन हमें भरनी है प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म के अंदर प्रॉपर फीस के साथ में। दूसरा हमारे पास पॉइंट ये आता है कि शेड्यूल एम जो है उसके अंदर जो भी चीज़ें मेंशन्ड है, जैसे कि प्रॉपर स्पेस होना चाहिए, इक्विपमेंट्स होने चाहिए, ठीक है, प्रेमाइसेस किस तरीके से होना चाहिए, प्लांट एंड इक्विपमेंट्स, वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं शेड्यूल M, M1, M2, M3 के अंदर वो सब रिक्वायरमेंट्स हमें फॉलो करनी होगी। तीसरा पॉइंट ये आता है कि एनालिटिकल एंड टेस्टिंग सेक्शन होना चाहिए, जो कि एक ऐसे इंसान के द्वारा उसका सुपरविजन होना चाहिए जो कि वहाँ पर प्रॉपर उसको उस सारी चीज़ की नॉलेज है एंड उसको एक्सपीरियंस है। ठीक है, लास्ट हमारे पास ये आता है कि जो हमें फर्निश करना होगा कंपनी का नाम, then उसका कॉन्स्टिट्यूशन कि उसके अंदर कौन कौन लोग हैं, then वो कौन कौन से प्रोडक्ट्स को बना रहे हैं, दूसरी जो भी डिटेल्स लाइसेंसिंग अथॉरिटी ने कही है वो सारी चीज़ें जो हमें वहाँ पर फर्निश करनी होगी। ठीक है, तो ये कुछ बहुत ही जनरल सी एंड सिंपल सी कंडीशंस है जो हमें फॉलो करनी होती है अगर हमें लाइसेंस चाहिए होता है ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो अब नेक्स्ट हमारे पास में आते हैं कौन कौन से टाइप के लाइसेंस जो हैं वो हम लोग ले सकते हैं जब हमें किसी भी ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग करनी है। तो सबसे पहला आता है licence schedule C and C1 drugs की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ठीक है। दूसरा आता है लाइसेंस शेड्यूल एक्स ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तीसरा आता है लाइसेंस हमें लेना होगा ऐसी दूसरी ड्रग्स जो कि schedule C, C1 and X के अंदर मेंशन नहीं है, उसके अलावा जो दूसरी ड्रग्स है उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए लाइसेंस, ठीक है। नेक्स्ट आता है लाइसेंस ऐसी ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो किस काम आती हैं, टेस्ट के लिए, एग्जामिनेशन के लिए एंड एनालिसिस के लिए काम आती है, ठीक है। Then new drugs की मैन्युफैक्चरिंग के लिए लाइसेंस। Then दो पॉइंट्स हमारे पास नए आते हैं यहाँ पर सिलेबस में, एक तो आता है loan license एंड एक आता है repacking licence. तो इनका डायरेक्टली ही 5 मार्क्स का क्वेश्चन जो है हमारे पास में आ जाता है, दोनों का ही, इसका अलग आ जाएगा, इसका अलग आ जाएगा। तो इन दोनों के बारे में हमें बहुत ही अच्छे से पता होना चाहिए। बाकी सारे के सारे पॉइंट्स यहाँ पर हम लोग तो डिस्कस करने वाले हैं ही। तो ये 7 पॉइंट्स हमारे पास आते हैं, 7 टाइप्स के लाइसेंस हम लोग ले सकते हैं जब हमें किसी भी तरह की ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग करनी है तो, ठीक है। तो अब सबसे पहला पॉइंट आता है कि जब हमें schedule C and C1 drugs जो हैं उसकी मैन्युफैक्चरिंग करनी है, तो जब हम उससे उसका लाइसेंस हम लोग को चाहिए तो हमें क्या क्या कंडीशंस जो हैं वो फॉलो करनी होती हैं। तो सबसे पहले तो जो भी रिक्वायरमेंट्स गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस के अंदर आती हैं, शेड्यूल एम के अंदर जो मेंशन्ड है वो सब हमें फॉलो करनी होंगी, जैसे कि प्रॉपर स्पेस होना चाहिए, प्रॉपर प्लांट्स होने चाहिए, इक्विपमेंट्स होने चाहिए उन ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ठीक है। तो पहला पॉइंट हमारे पास आ गया GMP and schedule M वाला। दूसरा पॉइंट आता है कि जो स्ट्रेंथ एंड क्वालिटी है ड्रग्स की उसे टेस्ट करने के लिए हमारे पास में प्रॉपर अरेंजमेंट होने चाहिए, क्योंकि ड्रग बनाने के बाद में उसकी टेस्टिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तीसरा पॉइंट ये आता है कि ड्रग जो है वो टेक्निकल स्टाफ जो है उसकी गाइडेंस के अंदर ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग होनी चाहिए एंड टेक्निकल स्टाफ जो है उसमें से कोई एक जो है वो फार्मेसी के अंदर या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के अंदर ग्रेजुएट होना चाहिए, साथ ही साथ उनके पास में 18 मंथ्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के अंदर एंड उसमें से 6 महीने का एक्सपीरियंस जो है वो डिग्री के टाइम का, ग्रेजुएशन के टाइम का भी उसके अंदर ऐड हो सकता है। दूसरा, वो ग्रेजुएट होना चाहिए मेडिसिन के अंदर, जिनके पास में 3 साल का एक्सपीरियंस हो manufacture and pharmacological testing of drugs के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास में आता है कि स्टोरेज के लिए प्रॉपर फैसिलिटीज़ होनी चाहिए जो भी ड्रग हम लोग बनाएंगे, जिससे कि उसकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो ख़राब ना हो। नेक्स्ट हमारे पास आता है प्रॉपर रिकॉर्ड्स हमें मेंटेन करने होंगे जो भी ड्रग की हम लोग मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, ठीक है। प्रॉपर हर एक एक बैच की जिसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है, then जिसकी टेस्टिंग हो गई, वो सारे के सारे रिकॉर्ड्स जो है वो हमारे पास में मेंटेन होने चाहिए। एंड नेक्स्ट पॉइंट, ये पॉइंट हमारे पास सारी ही जगह आता है कि हम लोगों को, तो ये पॉइंट हम लोग को बिल्कुल अच्छे से याद रख लेना है कि ऑथोराइज्ड इंस्पेक्टर जो है उन्हें हम अलाउ करेंगे, जब भी वो चाहें वो आ सकते हैं एंड प्रेमाइसेस एंड सारी की सारी चीज़ों को इंस्पेक्ट कर सकते हैं।
Then यहाँ जो हम लोगों ने अभी डिस्कस करी ये जो है जनरल कंडीशंस आती हैं, बहुत सारे जो हम लोग अलग अलग यहाँ पर लाइसेंस डिस्कस करने वाले हैं, टाइप्स ऑफ लाइसेंस, तो ये वाली जो है जनरल कंडीशंस होती है मोस्ट ऑफ the cases के अंदर, ठीक है। अब schedule C and C1 drugs की मैन्युफैक्चरिंग के लिए स्पेशल रिक्वायरमेंट्स क्या आती हैं, तो सारे के सारे शेड्यूल सी ड्रग्स जो हैं वो इशू होनी चाहिए स्टरलाइज्ड ग्लास कंटेनर्स के अंदर, ठीक है। एंड उन्हें इस तरीके से सील करके रखना होगा जिससे कि बैक्टीरिया की एक्सेस जो है वो वहाँ पर रोकी जा सके। मतलब स्टरलाइज्ड ग्लास कंटेनर के अंदर उनको रखना है जिससे कि बैक्टीरिया जो है उसके अंदर एंटर ना कर सके, ठीक है। दूसरा, ड्रग्स जो हैं वो जो शेड्यूल एफ के अंदर स्टैंडर्ड्स दिए गए हैं स्ट्रेंथ के, क्वालिटी के, प्योरिटी के, वो सब ड्रग फॉलो करे ऐसा होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, स्टेरिलिटी टेस्टिंग जो है वो प्रॉपरली करी होनी चाहिए सारे के सारे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स की, जैसे कि सेरा हो गए, वैक्सीन हो गए, एंटीजन हो गए, सबकी, ठीक है। Then licence हो गया या फिर कोई भी रिन्यूअल लाइसेंस वहाँ पर है या रिन्यूअल सर्टिफिकेट है, तो वो सब जो है वो प्रीमाइसिस के अंदर सामने के सामने रखा होना चाहिए। एंड अगर कोई भी इंस्पेक्टर मांगे कि हाँ भाई अपना लाइसेंस दिखाओ, तो हम लोग वो लाइसेंस वहीं के वहीं उनको दिखा दें, ये चीज़ यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला पॉइंट जो है वो हमारे पास कंप्लीट होता है। अब दूसरा पॉइंट आता है लाइसेंस। जब हमें लाइसेंस चाहिए शेड्यूल एक्स ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, तो जनरल कंडीशंस जो अभी हम लोगों ने पीछे देखी थी वही रहती हैं। एडिशनल कंडीशंस क्या आएंगी शेड्यूल एक्स ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए कि अब सबसे पहले शेड्यूल एक्स ड्रग्स क्या होते हैं, हैबिट फॉर्मिंग और वो सारी ड्रग्स होती है, तो इनका जो भी रिकॉर्ड्स है वो प्रॉपरली मेंटेन करके रखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसका मिसयूज़ भी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जितने भी ट्रांजेक्शन हो रहे हैं शेड्यूल एक्स ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, वो properly serially bound and paged register के अंदर होने चाहिए। मतलब एक रजिस्टर ऐसा होना चाहिए जिसमें से अगर पेज वेज फाड़े जाएँ तो वो प्रॉपरली दिखाई दे जाए, तो ऐसे रजिस्टर के अंदर सारे के सारे ट्रांजैक्शंस जो हैं वो रिकॉर्डेड होने चाहिए, ठीक है। दूसरा, जैसे इनवॉइस जो होता है सेल या मैन्युफैक्चर का, वो प्रॉपर हम लोगों को मेंटेन करना है एंड हर 3 महीने में उसकी कॉपी जो है वो लाइसेंसिंग अथॉरिटी को भेजनी होती है। Then जो प्रिपरेशंस होती हैं शेड्यूल एक्स ड्रग्स जो होती हैं, उसके जो उसका लेबल होता है उसके ऊपर XRX जो है वो लिखा होना चाहिए रेड इंक से, ठीक है। Then schedule x drugs जो होती हैं इन्हें हम कभी भी सैंपल के रूप में सबको नहीं दे के आ सकते। जैसे कफ की मेडिसिन हो गई तो हम लोग सैंपल के रूप में अलग अलग डॉक्टर्स को क्लिनिक्स वगैरह पे दे करके आ जाते हैं, बट शेड्यूल एक्स ड्रग्स को हम सैंपल के रूप में ना बना सकते हैं ना लोगों को दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास में आता है ऐसी ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग जो कि schedule C, C1 and X के अंदर स्पेसिफाइड नहीं है, तो इनकी भी जनरल कंडीशंस वही जो हम लोगों ने देखी थी वही रहेगी। अब इसके अंदर एडिशनल कंडीशंस क्या होंगी, पहली, जिसको लाइसेंस मिला है उसे एक इंस्पेक्शन बुक जो है वो मेंटेन करनी होगी, जिसके अंदर इंस्पेक्टर जब भी आएंगे अपने इम्प्रेशंस या फिर डिफेक्ट्स जो भी उन्होंने देखे हैं उस चीज़ को वहाँ पर मेंशन करके जाएंगे। तो एक इंस्पेक्शन बुक जो है वो हम लोगों को मेंटेन करनी होती है।
Then इसके बाद में जो लाइसेंसी है, मतलब जिसे लाइसेंस मिला हुआ है, उन्हें सैम्पल्स जो है वो एग्जामिनेशन के लिए अथॉरिटी को टाइम टू टाइम देने होंगे। जब भी मतलब बोला जाए कि हाँ भाई लाइसेंसिंग अथॉरिटी है, वहाँ से ऑर्डर आया कि आपको सैम्पल देना है एग्जामिनेशन के लिए, तो उसी टाइम प्रॉपर हम लोग को सैम्पल जो है वो दे देने हैं, ठीक है। Then लाइसेंसी जो है उन्हें स्टेबिलिटी ऑफ ड्रग्स का जितना भी डेटा है वो भी जब मांगा जाए तभी प्रॉपर उन्हें देना पड़ेगा। Then लाइसेंसी जो है उन्हें सारी की सारी एडिशनल रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो फॉलो करनी होंगी जो भी अथॉरिटी ने दी हैं वो, ठीक है। Then next हमारे पास में आता है लाइसेंस। जब हम बना रहे हैं किसी भी ड्रग को टेस्ट, एग्जामिनेशन एंड एनालिसिस के लिए, ठीक है, मतलब उस ड्रग को टेस्ट के लिए, एग्जामिनेशन एंड एनालिसिस के लिए ही यूज़ करा जा रहा है, तो उसके मैन्युफैक्चर के लिए जो हमें लाइसेंस चाहिए तो वहाँ पर क्या क्या कंडीशंस होंगी। तो जनरल कंडीशंस वही रहेंगी, एडिशनल कंडीशन क्या होंगी हमारे पास। सबसे पहला पॉइंट ये आएगा कि हम उस मेडिसिन को जिस पर्पज़ के लिए बना रहे हैं उसी पर्पज़ के लिए हम लोग उसे यूज़ करें, ठीक है। दूसरा, कंटेनर्स जो होंगे इन ड्रग्स के, उसके लेबल पे प्रॉपरली लिखा होना चाहिए कि उस ड्रग को किस पर्पज़ के लिए बनाया गया है, ठीक है। जैसे उसके लेबल पे साफ साफ शब्दों में लिखा होना चाहिए कि ये जो है यूज़ के लिए नहीं है, इसे सिर्फ और सिर्फ टेस्ट, एग्जामिनेशन एंड एनालिसिस के लिए ही इस्तेमाल करा जाएगा, ठीक है। Then inspection book जो है वो बनानी होगी लाइसेंसी को, जिससे मतलब कभी भी इंस्पेक्टर आते हैं जो भी चीज़ें वो बताते हैं खुद वो उसके अंदर मेंशन करके जाएंगे कि कोई भी दिक्कत है या जो भी है, तो एक इंस्पेक्शन बुक जो है वो मेंटेन करनी होती है। Then इसके बाद में प्रॉपर रिकॉर्ड्स जो है वो मेंटेन करने होंगे, ठीक है। जैसे मतलब कितना जो क्वांटिटी है ड्रग का वो बनाया गया है, उस ड्रग का नाम क्या है एंड किसको वो सप्लाई करा गया है, प्रॉपर सारी चीज़ों का रिकॉर्ड जो है वो मेंटेन होना चाहिए। Then इसके बाद में ऑथराइज्ड इंस्पेक्टर जो है उन्हें इंस्पेक्ट करने दे प्रीमाइसेस को जब वो चाहें तभी, ठीक है। एंड वो देखें ध्यान से कि जो ड्रग बन रही है उसे एग्जामिनेशन, एनालिसिस एंड टेस्ट के लिए ही यूज़ करा जा रहा है या नहीं करा जा रहा, ठीक है। Then लाइसेंसी जो है, जैसे लाइसेंसिंग अथॉरिटी ने बोला कि ये सारी रिक्वायरमेंट्स जो है वो आपको फॉलो करनी है, तो एक मंथ के अंदर अंदर जो है वो सारी रिक्वायरमेंट्स उन्हें फॉलो करनी होगी, ठीक है। Now next हमारे पास में आता है न्यू ड्रग। तो नई ड्रग बनाने के लिए जो लाइसेंस चाहिए होता है तो उसके अंदर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है, जैसे हम लोगों ने मेंशन करा था शेड्यूल वाई के अंदर क्या आती है, क्लिनिकल ट्रायल्स आती हैं। तो जो भी नई ड्रग बन रही है, ठीक है, उसके ऊपर प्रॉपर सारे के सारे जो फेजेस होते हैं क्लिनिकल ट्रायल्स के, phase first, second, third, fourth, proper सारे के सारे फेजेस जो है वो हो रखे हों एंड प्रॉपर क्लिनिकल ट्रायल हो रखी हो, उसके बाद ही जो है ड्रग की हम लोग मतलब और क्वांटिटी के अंदर मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, ठीक है। Then manufacturing के साथ साथ उसकी क्वालिटी, प्योरिटी, थेरापेटिक ट्रायल्स, सारे के सारे जो डिटेल्स है वो सब मेंशन होनी चाहिए, ठीक है। तो न्यू ड्रग जो है जब हम इसके लिए लाइसेंस लेते हैं तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर शेड्यूल वाई मतलब क्लिनिकल ट्रायल्स जो है वो प्रॉपरली हुई है या नहीं हुई है, वो चीज़ आती है, ठीक है।
Now next हमारे पास आता है loan license, ठीक है। loan license जो है इसका क्वेश्चन हमारे पास सीधे सीधे 5 मार्क्स के अंदर आता है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले loan license होता क्या है? तो जैसे मान लो हमारे पास जो है जगह नहीं है ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, एंड कोई हमारा फ्रेंड है उसके पास प्रॉपर मैन्युफैक्चरिंग के लिए जगह है, तो हम लाइसेंस लेंगे कि हमारे पास जगह नहीं है, तो उसके पास पहले से लाइसेंस है और जगह है, तो हम वहाँ जा कर के अपनी ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं। उसके लिए हम लोग जो लाइसेंस लेंगे वो loan license कहलाता है, ठीक है। सिंपली एक ऐसा इंसान जिसके पास मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्रॉपर प्रेमाइसेस नहीं है, उसका कोई फ्रेंड है या उसका कोई जानकार है, कोई भी है जिसके पास प्रॉपर लाइसेंस भी है एंड प्रॉपर जगह भी है मैन्युफैक्चरिंग के लिए, टेस्टिंग के लिए, तो जब जिसके पास नहीं है वो वहाँ जा कर के मैन्युफैक्चरिंग करना चाहता है और उसके लिए लाइसेंस लेता है, तो उसे सिंपली loan license जो है वो कहा जाता है, ठीक है। अब loan license के अंदर शेड्यूल एक्स ड्रग्स जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग नहीं की जा सकती, ओके। Now जो loan license है इसके लिए हमें क्या क्या कंडीशंस जो है वो फॉलो करनी होती है। तो सबसे पहले पेरेंट फर्म कौन सी हो गई, मतलब जिनके पास में जगह है मैन्युफैक्चरिंग के लिए, टेस्टिंग के लिए। तो loan license की जो एप्लीकेशन है वो हम लोग पेरेंट फर्म जो है उनको दिखाएंगे एंड उनके द्वारा वो सपोर्टेड होनी चाहिए, तभी loan license मिलता है, ठीक है। उसके बाद में ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट के अंदर जितनी भी कंडीशंस आती हैं तो जिसको लाइसेंस मिल रहा है उसे वो सारी की सारी कंडीशंस जो है वो फॉलो करनी होगी। सिर्फ एक ही कंडीशन वो जो है वो फॉलो नहीं करेंगे कि उनके पास जो मैन्युफैक्चरिंग एंड टेस्टिंग की खुद की फैसिलिटीज़ नहीं है, बाकी टेस्टिंग उन्हें प्रॉपर करनी होगी, हर एक एक बैच के सैम्पल्स की जो है टेस्टिंग टाइम टू टाइम करनी होगी, सारी की सारी चीज़ें जो है वो उन्हें फॉलो करनी होगी जो drugs and cosmetics act and rules के अंदर दी गई है, ठीक है। Then जब भी इंस्पेक्टर चाहे उस जगह को आकर के इंस्पेक्ट कर सकता है, ये चीज़ भी उन्हें अलाउ करनी होगी। Then licensing authority जब loan license देंगी उससे पहले उन्हें ये चीज़ ध्यान रखनी होगी कि जो पेरेंट फर्म रहती है, ठीक है, उनके पास में प्रॉपर जो है स्टाफ होना चाहिए, ठीक है, एंड प्रॉपर फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, प्रॉपर स्पेस होने चाहिए, इक्विपमेंट्स होने चाहिए, सारी की सारी चीज़ें होनी चाहिए ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ठीक है। Then loan licence जो होता है वो कैंसिल या फिर सस्पेंड कर दिया जाएगा अगर जो पेरेंट फर्म का लाइसेंस है वो कैंसिल या सस्पेंड हो गया है तो। Then last point हमारे पास ये आता है कि हर एक एक बैच जो है रॉ मटेरियल का हो गया या फिनिश्ड प्रोडक्ट्स का हो गया, उसकी प्रॉपर टेस्टिंग जो है वो टाइम टू टाइम होगी, ये चीज़ लाइसेंसी जो है उसे इंश्योर करनी होगी, ठीक है। तो ये था कंप्लीट हमारे पास में loan license के बारे में। यही सारे पॉइंट्स जो हम लोग 5 मार्क्स के अंदर मेंशन करके आ सकते हैं एंड बहुत बार 5 मार्क्स के अंदर ये क्वेश्चन हमारे पास आता ही है।
अब नेक्स्ट एंड लास्ट जो टाइप ऑफ लाइसेंस हमारे पास आता है वो आता है repacking licence. Repacking licence जैसे हम लोग को नाम से तो पता चल रहा है कि रीपैकिंग लाइसेंस जैसे कोई भी ड्रग्स हो गए उनकी हमें रीपैकिंग करनी है तो उसके लिए हमें चाहिए होता है। अब रीपैकिंग का मतलब क्या होता है? रीपैकिंग का मतलब ये है कि ड्रग्स जो हो गई वो बड़े कंटेनर्स के अंदर है हमारे पास पहले से, एंड उससे हम लोग क्या करेंगे उसको छोटे छोटे कंटेनर्स के अंदर डाल रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये हमारी रीपैकिंग कहलाती है। एंड ये रीपैकिंग करने के लिए भी हमें लाइसेंस की ज़रूरत होती है। जैसे हम लोग एग्जांपल मान लेते हैं कि हमारे पास पहले किसी भी ड्रग की जो है 100 ml की बॉटल थी, ठीक है। अब उसे हम लोग 20 ml की में डाल रहे हैं या फिर 50 ml की में डाल रहे हैं, ठीक है। मतलब बल्क कंटेनर से ज़्यादा से कम क्वांटिटी के अंदर हम लोग उसको कर रहे हैं ना, तो वहाँ पर जो है हम लोग के पास रीपैकिंग लाइसेंस काम आता है। अब schedule C, C1 and X drugs जो है उसकी रीपैकिंग हम लोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब रीपैकिंग लाइसेंस के लिए जो भी कंडीशंस हम लोग को फॉलो करनी है, तो सबसे पहली कंडीशन हमारे पास ये होगी कि प्रॉपर स्पेस होना चाहिए, प्रॉपर इक्विपमेंट्स होने चाहिए रीपैकिंग के लिए, एंड जो रीपैकिंग है वो हाइजीनिक कंडीशंस के अंदर ही होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा पॉइंट हमारे पास में ये आता है कि लाइसेंसी जो है, मतलब जिसे लाइसेंस मिला है उसके पास में प्रॉपर अरेंजमेंट होने चाहिए हर एक एक बैच जो है रॉ मटेरियल का एंड रीपैक ड्रग्स का, उसके एनालिसिस एंड उसकी प्रॉपर टेस्टिंग के लिए, ठीक है। Then licensee जो है उसके पास प्रॉपर अरेंजमेंट्स होने चाहिए ड्रग्स की स्टोरेज के लिए, ठीक है। जैसे रीपैकिंग भी कर रहे हैं बट उसके बाद भी उसका स्टोरेज तो अच्छे से होना चाहिए, नहीं तो उसकी जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाएगी, ठीक है। Then licensee जो है वो इंस्पेक्टर को जब वो चाहें आकर के वहाँ पर इंस्पेक्ट कर सके तो उसके लिए उन्हें अलाउ करना पड़ेगा, ठीक है। Then जो भी कंप्लीट फैक्ट्री प्रीमाइसेस होंगे वहाँ पर सारे के सारे रिक्वायरमेंट्स जो कि शेड्यूल एम के अंदर दी गई हैं वो सब फॉलो होनी चाहिए, ठीक है। Then proper records जो है वो वहाँ पर मेंटेन होने चाहिए कि रीपैकिंग जो ड्रग्स की करी गई है एंड उन रिकॉर्ड्स को इंस्पेक्टर जो है अगर चेक करना चाहें तो वो भी उन्हें करने देना चाहिए, ठीक है। Then licence जो है वो प्रीमाइसिस के अंदर ही रखा होना चाहिए एंड अगर इंस्पेक्टर बोलता है कि आपका लाइसेंस दिखाओ तो उसी टाइम हमें वो लाइसेंस दिखाना होगा। Then एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि जो रीपैक ड्रग्स होती हैं उसके जो लेबल होता है, लेबल के ऊपर नंबर ऑफ लाइसेंस लिखा होता है एंड साथ में ये चीज़ मेंशन होती है repacking licence नंबर, ठीक है। तो repacking licence नंबर लिखा होगा एंड उसके बाद में जो लाइसेंस का नंबर है वो यहाँ पर लिखा होगा उसके लेबल के ऊपर, ठीक है। Then हम लोग को ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो भी ड्रग्स की रीपैकिंग हम लोग कर रहे हैं वो drugs and cosmetics act and rules जो है उसके सारे के सारे प्रोविजंस को फॉलो करें, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट repacking licence एंड जो भी हमारे पास टाइप्स ऑफ लाइसेंस थे मैन्युफैक्चर के अंदर वो कंप्लीट हम लोगों ने यहाँ पर जो है डिस्कस कर लिए हैं।
अब जैसे यहाँ पर हम लोग की फर्स्ट यूनिट ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली है, तो जैसे आप लोगों ने यहाँ पर सारी चीज़ें सुनी तो उससे आपको समझ आ गया कि जितनी कॉम्प्लिकेटेड ये यूनिट दिखती है। जैसे हम लोग सिलेबस देखते हैं, फर्स्ट टाइम जब मैंने भी सिलेबस देखा था, यार मतलब ये क्या दिया हुआ है सिलेबस के अंदर, थोड़ा ऐसा लगता है। पर जब चीज़ें हम लोग कोई प्रॉपर नोट्स देख लें या फिर ऐसे समझ लें कि हमको किस तरीके से पढ़ना है, तो उसके बाद पढ़ना आसान हो जाता है। तो अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एंड यहाँ पर जैसे कंडीशंस है तो बहुत सारी कंडीशंस जो हैं वो सेम ही है, तो अगर हमें एग्जाम में लिखनी होगी तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है, बहुत ही आराम से जो हम इनको लिख के आ सकते हैं, ठीक है। अब लास्ट टॉपिक हमारे पास आएगा offences and penalties related to manufacture of drugs। मतलब ड्रग्स की जब मैन्युफैक्चरिंग हो रही है तो वहाँ पर क्या क्या ऑफेंस, क्या क्या गलतियाँ हो सकती हैं, उसके अगेंस्ट में क्या क्या पेनल्टीज़ जो हैं वो लगती हैं, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट ये आता है, अगर कोई भी एडल्टरेटेड या फिर स्प्यूरियस ड्रग जो है उसकी मैन्युफैक्चरिंग कर दी जिसकी वजह से डेथ भी हो सकती है या फिर सीरियसली बॉडी जो है वो हर्ट हो सकती है, तो उसके लिए क्या पेनल्टी लगेगी, 5 साल की जेल होगी, ठीक है, या फिर फ़ाइन लगेगा 10,000 रुपये का, ठीक है। दूसरा पॉइंट आता है, ऐसी कोई भी ड्रग की हम लोग मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, हमारे पास उसका लाइसेंस भी नहीं है, ठीक है, या फिर वो एडल्टरेटेड ड्रग है जो डेथ या फिर सीरियस बॉडी हर्ट तो कॉज नहीं करेगी बट फिर भी वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है, तो जब कोई ऐसी किसी ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग करता है तो उसे जेल होती है 1 से 3 साल की या फिर उसका फ़ाइन लगता है 5,000 रुपये का, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है, जैसे ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट का कोई भी प्रोविज़न है, ठीक है, उसे तोड़ते हुए किसी भी ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग करी जा रही है तो उसकी पेनल्टी ये लगती है कि जेल होती है 1 से 2 साल की या फिर फ़ाइन लगता है। Then next point हमारे पास आता है, जैसे कोई भी लाइसेंसी है, मतलब जिसके पास लाइसेंस है वो प्रॉपरली रिकॉर्ड्स को मेंटेन नहीं कर पाया, या फिर जब इंस्पेक्टर ने बोला कि आप ये रिकॉर्ड दिखाओ कि ये वाली जो ड्रग है वो कहाँ गई, कितनी क्वांटिटी में, तो जब उन रिकॉर्ड्स को हम प्रेजेंट नहीं कर पाते इंस्पेक्टर के सामने या फिर रिकॉर्ड्स प्रॉपरली मेंटेन नहीं कर पाते तो उसकी पेनल्टी ये होती है कि 1 साल की जेल होती है या फिर फ़ाइन लगता है 1000 रुपये का, या फिर दोनों चीज़ें होती हैं, ठीक है। Then कोई मैन्युफैक्चरर है जो उस ड्रग को उससे ख़रीद रहा है, उसको वो फॉल्स वारंटी दे रहा है ड्रग की, ठीक है, मतलब ड्रग की जो वारंटी है वो गलत दे रहा है, तो उसकी वजह से जो पेनल्टी लगती है वो या तो जेल होती है, ठीक है, या फिर फ़ाइन होता है 500 रुपये का, या फिर जेल और फ़ाइन दोनों चीज़ होती है। लास्ट हमारे पास में आता है जो गवर्नमेंट एनालिस्ट की रिपोर्ट होती है, उसे अगर हम एडवर्टाइजिंग के लिए यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से भी फ़ाइन हो सकता है 500 रुपये तक का, ठीक है। तो ये जो थे कंप्लीट offences and penalties थे manufacture of drugs से रिलेटेड। अब यहाँ पर जैसे एडल्टरेटेड और स्प्यूरियस वाला है, ये पॉइंट हमारे पास पहले भी था, ठीक है। तो कुछ कुछ पॉइंट्स जो हमारे पास इंपॉर्टेंट मैन्युफैक्चर के अंदर सेम सेम ही होंगे, अगर हम एक दो बार पढ़ेंगे ना तो सारी चीज़ें दिमाग में बैठ जाएगी एंड बहुत ही आराम से जो है हम इसे एग्जाम के अंदर लिख के आ सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर हमारी फर्स्ट यूनिट जो है pharmaceutical jurisprudence की वो कंप्लीट होते हैं। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कहीं भी कोई भी डाउट आए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर नेक्स्ट वीडियो आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड चैनल को सपोर्ट करने के लिए।